नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. धन, सुख, ऐश्वर्य की चाहत हर किसी को है, लेकिन आज एक छोटा सा प्रयोग बताएँगे। धन देने वाला पौधा होता है और ये पौधा जिसके पास होता है वो सिर्फ धनवान ही नहीं होता, बल्कि उसके पास बहुत सारी सिद्धियाँ भी होती है। आज हम कुछ खास प्रयोग बताएँगे जो कि हमारा शास्त्र भी बताता है। कई शास्त्रों में ये भी बताया जाता है कि जड़ी बूटियों के माध्यम से धन, यश, कीर्ति, सम्मान सब कुछ प्राप्त किया जा सकता है। आप उसे घर में लाइए, तभी सुख सुविधाएँ आपको मिलेंगी। लेकिन कुछ ऐसे पौधे भी होते हैं जिसके जड़ के बारे में कहा गया है कि वो आपकी किस्मत को बदल देता है। आज जिस पौधे की हम बात कर रहे हैं वो है धतूरे का पौधा। ये धतूरे का पौधा का तांत्रिक प्रयोग होता है और महाकाली की पूजन में भी इसका प्रयोग होता है। क्योंकि धतूरे का पौधा घर में लाकर रखने से घर में सर्प नहीं प्रवेश करता और ना ही शत्रु नुकसान पहुंचाते हैं। वैसे तो जो धतूरे का पौधा होता है उसमें दो तरह के फूल खिलते हैं, एक सफ़ेद वाला, एक बैंगनी वाला। लेकिन जो बैंगनी वाला धतूरे का पौधा होता है सबसे ज़्यादा उसका ही तांत्रिक प्रयोग होता है। लेकिन आज हम जिस पौधे की बात करेंगे उसका वो मायने नहीं रखता वो सफ़ेद वाला है या बैंगनी वाला। बस आपको छोटा सा धतूरा का पौधा उखाड़ कर ले आना है जड़ के साथ ही। बारिश का मौसम है, नए नए पौधे उगे हैं हर जगह, आप उसको ला सकते हैं, नहीं तो आप पानी डाल के पहले से मिट्टी को गीला कर ले वहाँ पर और एक बार में ही अच्छा से उखाड़ कर ले आइए। अपने घर के मुख्य दरवाजे को इस पौधे को उल्टा करके गाड़ दें, यानी जड़ ऊपर होगा, बाकी सारी चीज़ें नीचे होंगी और मिट्टी वहाँ पे ढक दें। धन भी आएगा, सुख भी बढ़ेगा, किसी का नज़र दोष नहीं रहेगा, सुख चैन बढ़ेगा, धन वृद्धि होगा। और ये प्रयोग आप वैसे तो किसी भी दिन कर सकते हैं, लेकिन अगर सोमवार शनिवार के दिन किया जाए तो इसके फल ज़्यादा मिलेंगे। करके देखें। हम आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव, धन्यवाद।